तो हे नमस्कार दोस्तों मैं हूं मुकेश और आज की पार्चला में हम बात करेंगे FND T200X 2.1 Home Theater System के बारे में तो आज की इस वीडियो में हम करेंगे इस प्रोड़क की Unboxing और साथ में करेंगे इसका Review तो बिना किसी देरी के चलिए कुछ जानते हैं अगर आपका Budget 6000 के अंदर है और उसके अंदर आपको एक अच्छा High Quality का Home Theater System चाहिए और साथ में वो हो Wireless System के साथ तो शायद ये प्रोड़क आपके लिए हो सकता है जो है FND का T200X जो Bluetooth 2.1 Home Theater System है अगर आप इसे Flipkart से Buy करते हैं तो आपको Almost 6000 के आसपास मिल जाएगा तो अगर आप इस प्रोड़क को Buy करना चाहते हैं तो पहले ये वीडियो पूरा देख लीजिए फिर उसके बाद आपको ये प्रोड़क बाइक करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए वो आपको End of the वीडियो बताऊँगा तो सबसे पहले हम करेंगे प्रोड़क को Unbox Unboxing के टाइम हमें जो सबसे पहले चीज मिलती है वो इसमें Manual Kit मिलेगी दो बैटरी के साथ आपको इसमें एक Remote मिल जाएगा जिसके जरीए आप अपने Home Theater को इस Remote Control के थूरू अपरेट कर सकते हो तो अगर Remote Quality की बात करूँ तो Remote Quality ठीक ठाक है बहुत ही Lightweight Remote है ये तो इसमें आपको दो Speakers मिल जाते हैं 2.1 तो आपको इसमें दो ऐसे Stand और मिलेंगे जिसके जरीए आप इन दोनों Speakers को Stand पे रख सकते हैं जैसे कि आप अभी देख सकते हैं कि मैं अपने इस Home Theater को इस Stand में Fix कर सकता हूँ अगर आपको यूज़ करना है तो आप इसे इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हो तो अभी Box में से निकाले पे हमारे Home Theater System को और अभी इसके अंदर तो फिलाल और कुछ नहीं है तो अगर आप Home Theater को देखेंगे तो ये Bluetooth Home Theater System है जिसमें आपको USB का भी सपोर्ट मिल जाएगा उसके बाद में आपको इसमें FM सिस्टम भी मिल जाएगा उसके बाद आपको इसके अंदर 8 इंच के Sound Buffer मिल जाएगे जो आपको High Quality के Base प्रोवाइड करेगा Look and Feel की बात करें तो लुक भी इसका काफी अच्छा है तो अगर Design और Build की बारें बात करें तो Design और Build में भी ये Home Theater System अच्छा है इस तरफ आपको Subwoofer की Position मिल जाएगी पीछे की तरफ आपको Travel Control और Base Control के लिए Controller मिल जाएगा और इसके पीछे आपको Audio की Input 2 मिल जाते है Power On-Off करने के लिए मिल जाते है पस आपको FM के लिए एक Cable भी मिल जाएगा जिसके जरीए अब अपने FM को Enjoy कर सकते हो तो आपको पीछे की तरफ Audio Input भी मिल जाएगा जो इसमें आपको Speakers मिलते हैं या तो आप उसे Stand के थूँ खड़े रख सकते हैं या आप उसे इस तरीके से Sound Bar के थूँ यूज कर सकते हैं इन Cable की यूजिस से आप अपने Sound Bar को इस तरीके से Connect कर सकते हो First Time Speakers को Start करने पे इस तरीके से आपको LED मिल जाएगी अगर जो मैं LED या RGB Color की बात करूँ तो यहां पे उनका Look और styling बहुत ही अच्छा है और साथ में जो Designing है और जो Colors है वो भी बहुत ही Bright है तो अगर आप अपने Home Threader में इस तरीके की Cool चीज़े देख रहे हैं तो शायद यह speaker आपके लिए हो सकता है तो अगर आपको connect करना है तो आप अपना remote भी यूज़ कर सकते हैं Bluetooth mode on करने के लिए उसके बाद आप अपने smartphone में Bluetooth device में जाके इसे search करेंगे FND का speaker मिल जाएगा जिसे आप connect कर सकते हो इस तरीके से आप अपने phone को अपने speaker के साथ connect कर सकते हो तो अभी मैं आपको कुछ sound test करके बताऊंगा कुछ song मैं इस home 3D system में play करूंगा साथ microphone justice ना कर पाए तो पहले तो आप अपने हिसाब से अंदाज़ लगा कि आप पता कर सकते है कि इसकी sound quality कैसी है उसके बाद मैं आपको बताता हूँ मेरा opinion तो अगर मैं मेरा short and simple review या फिर मेरा opinion बता हूँ तो 6500 से 5000 की range में ये speaker आपको अच्छी base quality प्रोवाइड कर रहा है प्लस styling प्रोवाइड कर रहा है जो इसके side के sound bars है उसे आप इस तरीके से place कर सकते हो या फिर आप इसे single line में भी रखे use कर सकते हो डिपेंड आपकी styling के उपर है तो मेरे इसाब से 5000 से 6000 के price के बीच में F&D का T200X आपको अच्छा performance प्रोवाइड करेगा अगर आपको ये home theater system buy करना है तो इसकी best buy link में नीचे description में दे दूँगा जिससे आप ये genuine product buy कर सकते हो अगर मैं मेरा personal opinion देऊ तो मुझे sound quality बहुत ही पसंद आई है क्योंकि इसके जो sound है वो काफी loud है अगर मैं इसे एक बड़े area में भी play करूँगा तो वहाँ पर भी ये अच्छी quality ही provide करेगा तो दोस्तो अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आई है इस वीडियो में प्लीज इस वीडियो को like देना मत भूलिएगा तो अगर आपको इसी तरह के interesting content देखने है future में सबसे पहले पार्टशाला चैनल को ज़रू subscribe कर लेना चाहिए जो red color का button है उसे एक बार आपको click कर लेना चाहिए तो दोस्तो साथ ही साथ आपको corner में एक button मिल रहा होगा वहाँ पर आप poll कर सकते हैं कि आपको इसकी sound quality कैसी लगी जो मैंने आपको थोड़े दर पहले सुनाई थी तो आप वहाँ पर मुझे अपना opinion जरूर बताईएगा और साथ ही साथ मुझे आप comment करके बताईगा कि ये home theater system अच्छा है कि नहीं या फिर आपके पास कोई दूसरा suggestion है प्लीस हमें comment करके जरूर बताईगा तो दोस्तो आज की पार्चाला में हमने किया FND के T200X Bluetooth Home Theater System के बारे में की बाते हमने किया इसका unboxing और साथ में किया इसका sound test और इसका review तो दोस्तो आज की पार्चाला में मेरी तरफ से बस इतना ही कर दो को किया अढ़ाना आज कर दोस्तो आज किया, आज का और बता झाज है